नमस्कार दोस्तों और स्वागत है आप सभी का Current Affairs Updated के इस यूट्यूब चैनल पर। This is Saurabh Solanki and we are discussing important government schemes. Friends, ये इस लेक्चर सीरीज का टेंथ लेक्चर है। इससे पहले नाइन लेक्चर्स और आ चुके हैं। अगर आप में से किसी ने वो लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उन्हें प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर देखें। वहाँ पर हमने कुछ बहुत ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्रीज़ की स्कीम को फिनिश किया है। आज के इस लेक्चर में हम जिस मिनिस्ट्री की स्कीम्स को कवर करने वाले हैं वो आपकी होने वाली है ministry of culture, ministry of earth science and ministry of electronics and IT. तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देख लेते हैं मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की कुछ इंपॉर्टेंट स्कीम्स को। ये स्कीम है आपकी प्रोजेक्ट मौसम, Seva Bhoj scheme and intangible heritage scheme. चलिए एक एक करके तीनों स्कीम्स को समझते हैं। सबसे पहले समझते हैं प्रोजेक्ट मौसम के बारे में। देखिए, इसके पहले आप थोड़ा सा बेसिक समझ लीजिए। ये हमारा इंडिया है, ठीक है। आपको पता होगा इंडिया में जो मानसून आता है वो इंडियन ओशन की साइड से आता है, राइट, ठीक है। जो मानसून इंडिया में आता है वो इंडिया को काफ़ी हद तक प्रभावित करता है, ठीक है। इकोनॉमिकली भी एग्रीकल्चर को काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करता है, हमारी पानी की पूर्ति को कमी कर, कम, कमी को पूरी कर, पूरा करता है, ठीक है। उसके साथ ही साथ जो मानसून होता है उसका हमारे इंडिया के कल्चर पर भी बहुत ज़्यादा प्रभाव होता है, ठीक है। उसी प्रकार से इंडियन ओशियन में और भी कई सारी कंट्रीज़ हैं, थर्टी नाइन इंडियन ओशियन में कंट्रीज़ हैं, ठीक है। उन कंट्रीज़ पर भी मानसून का कुछ ना कुछ इम्पैक्ट ज़रूर रहता है, ठीक है। तो इस प्रोजेक्ट का मकसद वही है कि जो हमारा डाइवर्सिटी ऑफ कल्चर है, ठीक है ना, कमर्शियल और रिलीजियस इंटरेक्शन है उन अदर कंट्रीज़ के साथ, ठीक है, उन्हें समझा जाए बेहतर तरीके से और उसके ऊपर पूरी रिसर्च वगैरह की जाए और एक डॉक्यूमेंट अच्छा सा तैयार किया जाए, ठीक है। नॉलेज वगैरह की शेयरिंग होना, ठीक है, और साथ ही साथ ये भी चेक करना कि जो मानसून विंड्स हैं वो उन्होंने किस प्रकार से पूरा जो कल्चर है और जो इंटरेक्शन इन कंट्री को उस किस प्रकार से मानसून ने शेव किया है, ये जानना भी इस प्रोजेक्ट मौसम का एक ऑब्जेक्टिव होने वाला है, ठीक है। इसके अगर हम कुछ साइलेंट फीचर्स की बात करें तो सबसे पहले तो इसको इंप्लीमेंट करने वाली जो एजेंसी है वो होने वाली है Indira Gandhi National Centre for the Arts. इसके साथ दो और एजेंसीज आपकी काम करने वाली हैं। सबसे पहला आपका आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, फिर अगला है national museum as associative bodies, ठीक है। ये तीनों ऑर्गेनाइजेशन साथ मिलकर काम करेंगे इस पूरे प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाने में, ठीक है। इस प्रोजेक्ट का एक और मकसद होने वाला है, कुछ ऐसी लिस्ट वगैरह तैयार की जाएंगी, ऐसी हेरिटेज जो साइट्स हैं, ठीक है, उनकी लिस्ट तैयार की जाएगी और मकसद ये होगा कि सभी का साथ लेकर उन साइट्स को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में ऐड कराया जाए। ऑलराइट, तो ये पूरा हमने डिस्कस किया प्रोजेक्ट मौसम के बारे में। चलते हैं आगे और डिस्कस करते हैं सेवा भोज स्कीम से रिलेटेड, ठीक है। क्या है इस स्कीम का मकसद? देखिए, इसका ऑब्जेक्टिव है जो फाइनेंशियल बर्डन होता है हमारे चैरिटेबल रिलीजियस इंस्टीट्यूशन के ऊपर। चैरिटेबल रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस क्या होते हैं? इसका एक एग्जाम्पल है जैसे कि लंगर, ठीक है ना। आप सभी ने सुना होगा एक कम्युनिटी किचन होता है जो कि गुरुद्वारे द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है, जिसे हम लंगर कहते हैं, ठीक है। उनका ऊपर जो फाइनेंशियल बर्डन होता है, इसी प्रकार के और भी अलग-अलग रिलीजियस चैरिटेबल इंस्टीट्यूशंस होते हैं, उनके ऊपर जो बर्डन है, फाइनेंशियल बर्डन है, उन्हें कम करना, ठीक है। ये जो स्कीम होने वाली है ये सेंट्रल सेक्टर स्कीम होने वाली है, ठीक है। इस स्कीम के अंदर क्या किया जाएगा, जो जीएसटी वगैरह लगता है, एसजीएसटी, आईजीएसटी लगता है, ठीक है, वो जीएसटी जब अगर कोई चैरिटेबल रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है, अगर वो कोई रॉ फूड मटेरियल खरीद रहा है, ठीक है, अपने लंगर वगैरह के लिए सामान खरीद रहा है, तो उसके ऊपर लगने वाला जीएसटी उसे वापस कर दिया जाएगा, पैसे उसे वापस दे दिए जाएंगे, ठीक है। उनके ऊपर कुल मिला के जीएसटी नहीं लगेगा, ठीक है। इसमें कौन-कौन से रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस आएंगे? आपका टेम्पल हो सकता है, गुरुद्वारा है, धार्मिक आश्रम्स होते हैं, मॉस्क है, दरगाह है, चर्च है, ठीक है ना, मठ्स हैं, मोनेस्ट्रीज हैं, ये सभी इसके अंदर इंक्लूडेड होंगे, ठीक है। चलते हैं आगे और डिस्कस करते हैं अगली इंपॉर्टेंट स्कीम जो कि इनटेंजिबल हेरिटेज स्कीम, ठीक है। सबसे पहले तो आप मुझे इंटेंजिबल का मतलब बताइए, ये क्या होते हैं, ठीक है। देखिए, दो प्रकार की साइट्स होती हैं, एक होती है आपकी इंटेंजिबल, दूसरी होती है टेंजिबल, ठीक है। टेंजिबल वो कल्चर होता है, वो आर्ट फॉर्म होता है जिसे आप छूकर महसूस कर सकते हो, जैसे कि कोई मॉन्यूमेंट हुआ, कोई बिल्डिंग हुई, इस प्रकार की चीज़ें जो होती हैं उन्हें हम बोलते हैं टेंजि-, टेंजिबल आर्ट्स, ठीक है। अगला होता है इंटेंजिबल। ये क्या होते हैं, जैसे कि आपका म्यूजिक है जिसे आप टच नहीं कर सकते, ठीक है ना, लेकिन फील कर सकते हो। म्यूजिक हुआ, डांस फॉर्म हुआ, ठीक है ना, पपेट्री हुई, इस प्रकार की जो चीज़ें होती हैं उसे हम कहते हैं इंटेंजिबल आर्ट्स, ऑलराइट। तो इस स्कीम का मकसद क्या है? इस स्कीम का मकसद है जो हमारी इंटेंजिबल हेरिटेज हैं, ठीक है, कोई आर्ट म्यूजिक हुआ, कोई फोक आर्ट हुआ, ठीक है, उन चीज़ों को प्रिजर्व करके रखना और उन्हें प्रमोट करना, ठीक है ना। इस समय अलग-अलग जो इंस्टीट्यूशन है, ग्रुप्स हो सकते हैं, even individuals, NGO, researchers, scholars, इन सभी की मदद लेना, ठीक है, और ये जो हमारे इंटेंजिबल हेरिटेज है उसे प्रिजर्व और प्रमोट करने का काम रहेगा, ठीक है। इस स्कीम को जो इंप्लीमेंट करेगी वो होने वाली आपकी संगीत नाटक अकेडमी, ठीक है। ये एक ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन है जो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंदर वर्क करती है, ठीक है, संगीत नाटक अकेडमी, ये पॉइंट याद रखिएगा।
ठीक है फ्रेंड्स, तो ये थी हमारी सारी मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की इंपॉर्टेंट स्कीम। अब डिस्कस करते हैं मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस की कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्कीम। जो दो इंपॉर्टेंट स्कीम्स हैं जो न्यूज़ में रही हैं लास्ट ईयर, वो है आपकी अक्रॉस स्कीम और अगली है ओ स्मार्ट। ठीक है, दोनों स्कीम मिलती जुलती ही हैं, काम दोनों का सेम ही है, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट है। ठीक है, समझते हैं। सबसे पहले समझते हैं अक्रॉस स्कीम को। ठीक है, ये क्या इंप्लीमेंटेशन ऑफ, क्या फुल फॉर्म है इसका अक्रॉस का? Atmosphere and climate research modelling observing systems and services, short में अक्रॉस। ठीक है, क्या मकसद होने वाला है इसका? देखिए, इसका जो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है वो है कि एक reliable weather and climate forecast, यानी कि जो क्लाइमेट का फोरकास्ट होता है, ऐसा क्लाइमेट इंडिया में डेवलप करना, ऐसा एटमॉस्फेयर डेवलप, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना जिसकी मदद से हम जो वेदर और क्लाइमेट में जो चेंजेस होते हैं उन फिनोमिनास की फोरकास्टिंग सही तरीके से कर पाएँ। ठीक है, ना सिर्फ क्लाइमेट और वेदर की फोरकास्टिंग, वर्ली अर्ली वार्निंग सिस्टम जो होता है, जो कि किन चीज़ों के लिए यूज़ होता है, अगर आपके यहाँ पर साइक्लोन आने वाला है तो उसी के लिए अर्ली वार्निंग सिस्टम होना चाहिए। ठीक है ना, उसी प्रकार से स्टॉर्म्स वगैरह, हीट वेव्स, थंडरस्टॉर्म, सुनामी वगैरह, इस प्रकार के अर्ली वार्निंग सिस्टम को हमें डेवलप करना है। ठीक है, ताकि नुकसान कम हो। ठीक है, इस स्कीम के अंदर, अक्रॉस स्कीम के अंदर नाइन सब स्कीम है। ठीक है ना, नौ सब स्कीम है जो इसके अंदर इंक्लूडेड है। ऑलराइट, ठीक है, इनको इंप्लीमेंट किया जाना है चार इंस्टीट्यूशंस के द्वारा। कौन कौन से हैं आपके? पहला है आपका इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, ठीक है, अगला है आपका Indian Institute of Tropical Meteorology, फिर है National Centre for Medium Range Weather Forecasting, उसके बाद है Indian National Centre for Ocean Information Service. ये बात आपको याद रखनी है। अब आपका एक होमवर्क है, आपको मुझे ये बताना है, ये जो चारों इंस्टीट्यूशंस हैं, चारों इंस्टीट्यूट हैं, इनका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? सभी का अलग-अलग जगह पर है, आपको उसका कमेंट बॉक्स में उसका आंसर बताना है। ठीक है ना, कि इन चारों इंस्टीट्यूट्स का हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है, कहाँ पर ये सिचुएटेड है। ऑल राइट, ठीक है, चलते हैं आगे और डिस्कस करते हैं हमारी अगली स्कीम जो कि है ओ स्मार्ट। ठीक है, देखिए इस स्कीम को इंप्लीमेंट किया गया है दो फेजेस में। पहला फेज था इसका 2017 से 18 तक, अगला है 2019 से 2020 तक। ठीक है, इसका मकसद क्या है? इसका भी मकसद है कि हमें रिसर्च करनी है, ठीक है, और ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर को सेटअप करना है जिसकी मदद से हम अर्ली वेदर सिस्टम की जानकारी ले सकें। ठीक है ना, अगर कोई भी वेदर फिनोमिना में चेंज हो रहा है तो उसकी जानकारी हमें पहले ही मिल जाए। ठीक है ना, ओशंस की रिसर्च करना है वो भी इसमें इंक्लूडेड है। ठीक है, इसके बहुत इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं। इसका मकसद होने वाला है कि जो ओशन के ऑब्जर्वेशन उनको स्ट्रेंथन करना, ठीक है, जिसकी मदद से फिशरमैन्स को हम अर्ली वार्निंग पहले से ही दे पाएँ। फिशरमैन्स जो है वो जाते हैं, ठीक है, ओशन में जाते हैं मछलियाँ वगैरह पकड़ने के लिए और वहाँ पे फंस जाते हैं कई बार, ठीक है ना।
कहीं वहाँ पे कोई साइक्लोन आ जाता है उसमें फंस जाते हैं, या फिर उन्हें पता नहीं होता है और वो अपनी जो बॉर्डर है उसको क्रॉस कर जाते हैं, ठीक है ना, किसी और देश की बॉर्डर में एंटर कर जाते हैं। तो इस प्रकार की दिक्कत ना हो, ऐसी कम्युनिकेशन सेटअप करना, ऐसी अर्ली वार्निंग सिस्टम सेटअप करना ताकि फिशरमैन्स को हेल्प हो पाए, ठीक है। फिर हमें क्या इसके अंदर ही क्या सेटअप करना है, हमें सेटअप करना है marine coastal observatories for tracking marine pollution, ठीक है। मैराइन के अंदर यानी कि ओशन में जो पॉल्यूशन होता है उसे भी हम ट्रैक कर पाएँ, ठीक है। फिर अगली चीज़ इसके अंदर जो सेटअप करनी है वो होने वाली है आपकी ocean thermal energy conservation plant in Kavaratti in Lakshadweep, ठीक है ना। एक ocean thermal energy conversion plant setup होने वाला है आपका कहाँ पर, करावती लक्षद्वीप में, ठीक है। साथ ही साथ फिर अर्ली वार्निंग सिस्टम को भी इसमें डील करना है ताकि जो डिजास्टर्स आते हैं जैसे सुनामी और स्टॉर्म्स, साइक्लोन्स वगैरह, उनकी जानकारी हमें पहले ही मिल पाए। तो ये बहुत बेसिक चीज़ थी, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये था हमारा ओ ओशन के बारे में, ओ स्मार्ट स्कीम के बारे में पूरा हमने डिस्कस किया। चलते हैं आगे और अब डिस्कस करते हैं ministry of electronics and IT की इंपॉर्टेंट स्कीम को जो कि न्यूज़ में रही हैं। इसमें हम तीन स्कीम देखेंगे। एक है आपकी स्त्री स्वाभिमान, उसके बाद है इंडिया बीपीओ प्रमोशन स्कीम, फिर देखेंगे हम modified special incentive package scheme को। चलिए एक एक करके तीनों को स्टडी करते हैं। सबसे पहले समझते हैं स्त्री स्वाभिमान को। अच्छा, मुझे एक बात कभी नहीं समझ में आ पाई, ये बात किसने डिसाइड की थी कि पिंक कलर जो है वो लड़कियों का वो रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है ना। कोई भी अगर ऐसी चीज़ होती है जो वुमेन से रिलेटेड होती है तो वहाँ पे पिंक कलर को ऐड कर दिया जाता है, है ना। अगर आप में से किसी को पता हो तो ज़रूर बताना, ठीक है। चलिए स्टडी करते हैं स्त्री स्वाभिमान को। देखिए इस स्कीम का मकसद क्या है कि हमें प्रमोट करना है वुमेन मेंस्ट्रुअल हेल्थ और हाइजीन को, ठीक है ना। इसके बारे में लोगों को अवेयर कराना है, जो एक टैबू बना हुआ है सोसाइटी में कि वुमेन मेंस्ट्रुअल हेल्थ के बारे में कोई भी बात नहीं की जाती है, उसको डिस्कस करना है, उसके बारे में जागरूकता बढ़ानी है, ठीक है। ये इनिशिएटिव जो होगा वो क्या करेगा, अफोर्डेबल और रिलायबल रेट्स पर, मतलब कि सस्ते दामों में और मॉनेटरी जो मॉडर्न सैनिटरी पैड्स होते हैं उनको प्रोवाइड कराएगा किनको, एडोलसेंस गर्ल्स जो होती हैं आपकी वुमेन्स जो रूरल एरियाज में होती हैं उन्हें, ठीक है। जो स्कूल में गर्ल्स होती हैं सेवन्थ से ट्वेल्थ ग्रेड तक, ठीक है ना, उन्हें भी डिस्ट्रीब्यूट किए जाएंगे पैड्स वगैरह, ठीक है, प्राइमरी और सेकेंडरी स्कूल्स की गर्ल्स को, ऑलराइट, ठीक है। फिर इसके अंदर क्या किया जाएगा, semi automatic and manual sanitary napkin manufacturing units को सेटअप किया जाएगा। इसकी मदद से क्या होगा कि जो सैनिटरी नैपकिन की जो हाई प्राइजेस होती हैं, ठीक है, जिनके कारण गांव में लोग जनरली उनको अवॉइड खरीद करते हैं खरीदना, ठीक है ना, और कपड़ा वगैरह यूज़ कर लेते हैं, जिसके कारण क्या होता है इन्फेक्शन वगैरह फैल सकता है, ठीक है।
उनको हटा के सैनिटरी नैपकिन जो है सस्ते रेट पर लोगों तक प्रोवाइड की जाएंगी, ठीक है। उम्मीद है आपको ये चीज़ समझ में आई होगी, ठीक है। चलते हैं आगे और डिस्कस करते हैं हमारी अगली इंपॉर्टेंट स्कीम जो कि है इंडिया बीपीओ प्रमोशन स्कीम, ठीक है। देखिए बीपीओ का मतलब तो आपको पता ही होगा, ठीक है ना। बहुत सारे जो कॉल सेंटर्स वगैरह होते हैं, आप कस्टमर केयर लाइंस में जब फ़ोन करते हैं तो आपके जो कॉल्स वगैरह रिसीव करते हैं, ठीक है, उससे रिलेटेड है ये चीज़, ठीक है। तो देखिए इस स्कीम का मकसद क्या है कि हमें एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करनी है हमारे यूथ के लिए, किस फील्ड में, तो आईटी इनेबल सर्विसेज में, ठीक है ना। मतलब कि कुल मिला के बीपीओ ऑपरेशंस जो होते हैं उसमें एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करनी है यूथ के लिए, ठीक है। इस स्कीम के अंदर क्या किया गया है कि टोटल अराउंड 48,300 सीट्स का जो डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है ऑल ओवर द स्टेट, सारे स्टेट्स के बीच में, ठीक है ना, उनकी पॉपुलेशन के हिसाब से। जहां पर पॉपुलेशन ज़्यादा है उन्हें ज़्यादा सीट्स दी गई हैं, ठीक है ना, पॉपुलेशन के हिसाब से सीट्स का डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है, ठीक है। इस स्कीम में इंसेंटिव प्रोवाइड किया जाएगा एम्प्लॉयर को अगर वो एम्प्लॉयमेंट देता है स्पेशली किसी वुमेन्स को या फिर पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ को, तो उसे इंसेंटिव भी दिया जाएगा, ठीक है। इस स्कीम में इंकरेजमेंट मिलेगी लोकल एंटरप्रेन्योर्स जो हैं उन्हें प्रमोट किया जाएगा, उन्हें मोटिवेशन दिया जाएगा, ठीक है, जो खासकर हिली एरियाज में और रूरल एरियाज में वर्क कर रहे हैं, ठीक है ना। इस स्कीम के तहत जो मेट्रो सिटीज़ हैं आपकी बेंगलुरु, चेन्नई, हैदराबाद, कोलकाता, मुंबई, दिल्ली, इन चीज़ों, इन सिटीज़ को यहाँ से एक्सक्लूड कर दिया गया है, ठीक है ना, उसको इस स्कीम के अंदर ऐड नहीं किया गया है। ऑलराइट, तो ये थी हमारी पूरी scheme India BPO promotion scheme. चलते हैं आगे और डिस्कस करते हैं हमारी आज की लास्ट स्कीम जो कि है modified special incentive package scheme. इसका मकसद क्या है, ठीक है, इस स्कीम का ऑब्जेक्टिव क्या है। देखिए इस स्कीम के अंदर हमें स्पेशल इंसेंटिव पैकेज दिए जाएंगे, किन हैं, उन व्यक्तियों को स्पेशल पैकेज मिलेंगे जो कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में काम कर रहे हैं। कौन से प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग, तो इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट्स की, ठीक है ना। इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स आपके जैसे कि मदरबोर्ड है, ठीक है ना, आपका ईयरफोन्स वगैरह हैं, ठीक है ना, कीबोर्ड है, लैपटॉप है, मोबाइल्स हैं, इस प्रकार की जो चीज़ें हैं, जो गैजेट्स हैं, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स, उनकी मैन्युफैक्चरिंग में काम कर रहे हैं, उन्हें स्पेशल इंसेंटिव्स मिलेंगे, ठीक है। मकसद ये है कि हमें इलेक्ट्रॉनिक्स के मार्केट में नेट जीरो इंपोर्ट करना है, यानी कि हम बाय द एंड ऑफ 2020, ठीक है, ये डेट शायद मैंने 2030 है आई थिंक ये, ठीक है, इसे करेक्ट कीजिएगा, ठीक है, कि नेट इंपोर्ट जो है वो हमें जीरो लेकर आना है, ठीक है। ऑलराइट, इस स्कीम के तहत इंसेंटिव तो मिलेगा ही मिलेगा, प्रमोट किया जाएगा, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स को सेटअप किया जाएगा, ठीक है। और क्या होगा, कैपिटल एक्सपेंडिचर आपको जो है वो मिलेगा, क्या मिलेगा आपको, टैक्स में छूट मिलेगी, ठीक है। आपको जो जीएसटी, जिस प्रकार से हमने सेवा भोज योजना के बारे में डिस्कस किया था कि आपके ऊपर जो जीएसटी है और एसजीएसटी है वो नहीं लगेगा, वैसे ही उसी प्रकार से सेम अगर आपको कहीं पे जाके कोई प्रोडक्ट खरीदना है तो आपको उस प्रोडक्ट के लिए जीएसटी वगैरह नहीं देना होगा, ठीक है ना, अगर आप मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में काम कर रहे हैं तो, ठीक है ना। इंसेंटिव जो होगा वो अवेलेबल होगा जो पाँच साल तक का प्रोजेक्ट जिसकी डेट होगी, ठीक है ना, मतलब कि यानी कि अगर आपका प्रोजेक्ट की जो है वो फाइव ईयर्स की डेट है तो आपको उसके तहत इंसेंटिव मिल जाएगा, ऑलराइट, ठीक है। और कम से कम आपको तीन साल तक तो काम करना होगा उस कमर्शियल प्रोडक्शन में, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखनी है। फ्रेंड्स, ये थी आज की हमारी सारी इंपॉर्टेंट स्कीम। इसका अगला पार्ट जल्दी आएगा जहां पर हम कुछ और इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट स्कीम को डिस्कस करेंगे, ठीक है। आपको ये लेक्चर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ठीक है। ये सारी वो स्कीम्स है जो कि लास्ट ईयर्स में न्यूज़ में रही हैं, ठीक है, जिनकी सबसे ज़्यादा संभावना एग्जाम में पूछे जाने की, ठीक है। इसमें से हो सकता है कि कुछ स्कीम्स ज़रूरी ना हो, बट एटलीस्ट इतना तो है कि आपको सब कुछ प्रिपेयर होना चाहिए ताकि आप एग्जाम देने जाएं तो आप कॉन्फिडेंट रहें कि हाँ हमने ये वाला पोर्शन जो है वो कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। तो आज की जो स्कीम्स थी वो हो सकता है आपको ऐसा लगे कि उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट कुछ भी छूटना नहीं चाहिए एग्जाम में जाने से पहले, ये बात आपको याद रखनी है, ऑलराइट। तो thank you so much for the discussion, have a nice day, good luck and I will see you in the next lecture.